नमस्कार प्यारे बच्चों, Maths with PK में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, Rajasthan board RBSE board class 12 की मैथ्स हमारी चल रही थी, चैप्टर 6 हमने स्टार्ट किया था। थ्योरी का पार्ट 1 हमने देखा था, उसमें continuity को हमने समझ लिया था। अब हम समझने वाले हैं थ्योरी की पार्ट 2 में differentiability को। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए सब्सक्राइब, और साथ में अपने सभी दोस्तों को शेयर करना, लाइक सभी को करना ही करना है। और साथ में क्या करना है, टेलीग्राम में जाइए, Maths with PK सर्च कीजिए और ज्वाइन कीजिए चैनल और ग्रुप, दोनों को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। और वहाँ पर फ़ोन नंबर अपने हाइड कर लीजिए प्राइवेसी सेटिंग में जाके, और फ़ोन नंबर को कर दीजिए नो बडी पे क्लिक, ताकि आपके फ़ोन नंबर हाइड हो जाए। उसके बाद में किसी को दिखाई ना दें तो किसी भी चैनल को, किसी भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो बड़ी आसानी के साथ में, ठीक है जी। साथ में पीछे वीडियो नहीं देखें, थ्योरी का पार्ट 1 नहीं देखा है तो ज़रूर देख लें, बहुत ही शानदार वीडियो था। और चैनल को ज्वाइन करना है तो क्या करें, नीचे सब्सक्राइब बटन के नीचे ज्वाइन का बटन दिखाई दे रहा है, तो मेंबरशिप ले लें, ज्वाइन कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं theory part 2। Continuity तो हमने देख ली, अब differentiability भी देख लेते हैं। Let's start. तो देखिए differentiability, अवकलनीयता क्या है, अपनी भाषा में, सिंपल भाषा में समझते हैं कि एफ एक्स आपके पास में कोई फंक्शन है, उसका कोई ना कोई डोमेन ज़रूर होगा। इस डोमेन से हम एक्स की वैल्यू पुट करते हैं, वो इंटरवल भी हो सकता है, ठीक है जी, जैसा हमने कंटिन्यूस फंक्शन में देखा हुआ है। पहली बात मैं आप लोग बता दूं कि पूरा फोकस जो आप लोगों का यहीं पे होना चाहिए, क्योंकि कैलकुलस चल रही है, 50% आता है सारा पोर्शन, तो यहाँ पर ये समझ लीजिए कि बेस चल रहा है और बेस समझ में नहीं आया तो गड़बड़ हो जाएगी, और पूरा समझा रहा हूँ फिर दिक्कत किस बात की है, ठीक है ना। तो देखिए हमने एफ एक्स का ग्राफ बनाया, ठीक है जी, ये पॉइंट कोई सी है, इसके ऊपर हम ये चाहते हैं कि सी पॉइंट के ऊपर एफ एक्स जो है, फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल है कि नहीं, ये चेक करना चाहते हैं। तो पहले हम समझ रहे हैं डिफरेंशिएबल शब्द का मीनिंग, डिफरेंशिएबल शब्द का मीनिंग समझ रहे हैं, ठीक है ना। सी पॉइंट के ऊपर मीनिंग क्या होगा, जैसा हमने कंटिन्यूस फंक्शन में बोला था ना कि बिना पेन उठाए हम ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं, तो ये मीनिंग ही तो था कंटिन्यूस का, वैसा ही मीनिंग यहाँ पर हम समझने वाले हैं। उसी से हम आगे कंसेप्ट बना लेंगे और उसके बाद में हम उस कंसेप्ट से क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देंगे। क्लियर है जी। तो देखिए हमने ड्रॉ किया ग्राफ, माइंड में बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। और उस ग्राफ के अंदर उस पॉइंट सी के लिए अगर दो स्टेटमेंट, दो बातें निकल कर आ रही हैं, वो कौन सी दो बातें हैं? पहली ये कि सी बिंदु पर, सी बिंदु पर, सी पॉइंट पर फंक्शन एफ एक्स का वक्र ग्राफ जो है वो क्या होना चाहिए, टूटा हुआ न हो, टूट नहीं रहा हो। दूसरी बात, दूसरी क्या कि सी बिंदु पर, सी बिंदु पर ग्राफ में एंगल ना बन रहा हो, कोण ना बने, कोण ना बने। ये दूसरा वाला जो पॉइंट है इसी से हम आगे कंसेप्ट बनाने वाले हैं, ध्यान रखें। तो देखिए दोनों को समझते हैं, इन दोनों बातों को। सी बिंदु पर वक्र टूटा ना हो, इसका मीनिंग क्या है, हमने पीछे देखा हुआ है कि वक्र अगर टूट गया तो वो डिसकंटिन्यूस, और वक्र अगर टूटा हुआ नहीं है तो वो कंटिन्यूस। तो फंक्शन जो वो कंटिन्यूस होना ही चाहिए। क्लियर है? कंटिन्यूस डिसकंटिन्यूस का मीनिंग हमने देखा हुआ है कि जैसे ये पॉइंट सी है, इस पर टूट गया जी, टूट गया तो ये क्या हो गया, डिसकंटिन्यूस है। डिसकंटिन्यूस जैसे हुआ ना तो हम कह देंगे कि वो डिफरेंशिएबल भी नहीं है, ठीक है ना। तो असतत फलनों के लिए हम यहाँ पर differentiability चेक नहीं करते हैं क्योंकि वो डिफरेंशिएबल नहीं होते हैं।
बात आप लोग समझ में आ गई। तो जैसे ये कंटिन्यूस हुआ ना, फंक्शन अगर कंटिन्यूस हुआ तभी हम आगे बढ़ेंगे और आगे हम चेक करेंगे वो डिफरेंशिएबल है कि नहीं। लेकिन पहली बात तो ये होनी चाहिए कि वो कंटिन्यूस हो इस तरह से। तो यहाँ पर हम डिफरेंशिएबल differentiability के लिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर डिसकंटिन्यूस में होगा ही नहीं। बात आप लोगों को समझ में आ गई। तो अब आगे बढ़ते हैं। जैसे ये कंटिन्यूस हुआ तो दूसरा पॉइंट आया कि सी बिंदु पर कोण ना बने। अब इस कोण ना बने का मीनिंग अच्छे से समझ लेना। मैंने यहाँ पर जैसे ग्राफ बनाया और मैंने बना दिया ऐसे कोण, ये सी पॉइंट पे है कोण। देखिए ऐसे ठोड़ घूम जाता है ना, ठोड़ मारवाड़ी में बोलते हैं ना कि अचानक से घूम गया, ठीक है जी। तो ये अचानक से अगर घूम जाएगा और एंगल बना लेगा, धीरे धीरे घूमेगा ना, धीरे धीरे कैसे, धीरे धीरे ऐसे कि ऐसे वक्र ऐसे घूम रहा है, ऐसे slowly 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 ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है जी। और यहाँ पर मान लीजिए वो पॉइंट सी है, तो इस पॉइंट सी के ऊपर एंगल नहीं बन रहा है, कोई कोण नहीं बन रहा है, ठीक है ना। तब हम कह देंगे कि वो डिफरेंशिएबल है। क्या है, यहाँ पर डिफरेंशिएबल होगा सी पॉइंट के ऊपर, नीचे वाले में होगा, ऊपर वाले में एंगल बन रहा है तो नहीं होगा। अब इसका मीनिंग होता है, ऐसे नहीं बोल दिया है ना, मैंने ऐसे नहीं लिखा, ये इसका मीनिंग होता है, वो मीनिंग समझते हैं। कोण ना बनेगा मीनिंग क्या है और उसी से कंसेप्ट बनाएंगे हम। कि मैंने कहा, मैंने एंगल बनाया, मैंने यहाँ पर ग्राफ बनाया, उसमें एंगल बनाया कि ये देखिए ये एंगल बनाया, आगे चाहिए कैसे भी घूम रहा हो क्या फ़र्क पड़ता है। इस सी पॉइंट के ऊपर तो इसने एंगल बना लिया ना, तो एंगल बन रहा है यानी कि कोण बनता है, उसका मीनिंग क्या है जी, कोण बनता है, कोण बनता है उसका मीनिंग ये है कि इसके ऊपर हम एक से अधिक स्पर्श रेखाएं टेंजेंट बना सकते हैं, खींच सकते हैं ना इस पॉइंट के ऊपर एक से अधिक, इनको काटेगा नहीं ये स्पर्श रेखा जो यूँ बना सकते हैं। तो एक से अधिक स्पर्श रेखाएं, अधिक स्पर्श रेखाएं, मीनिंग बस यही है कि कोण ना बने। हमने क्या कहा कि कोण ना बने मतलब स्पर्श रेखा जो हो वो एक ही होनी चाहिए। यानी कि हमने ग्राफ यूं लिया कि एकदम मैंने बोला धीरे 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 घूम सकता है, कोई दिक्कत नहीं, एंगल नहीं बनना चाहिए। और ये पॉइंट हमने लिया सी पॉइंट सपोज कीजिए। अब इसके ऊपर हम एक ही स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, ठीक है ना, एक ही स्पर्श रेखा, दूसरी नहीं खींच सकते। जैसे हमने दूसरी खींची तो कहीं ना कहीं वक्र को काट लेगी वो, और काटेगी तो फिर आपको पता ही है वो क्या होती है, क्या बोलते हैं उसको, सेकेंड है ना, प्रतिच्छेदन रेखा, जीवा वगैरह ये सब बोलते हो ना, तो वो हो जाती है फिर, तो वो स्पर्श रेखा नहीं रहती। तो कोण ना बने, कोण ना बने उसका सीधा सा मीनिंग क्या है, एक ही स्पर्श रेखा उस बिंदु के ऊपर, ठीक है जी। बस यही है अपना कंसेप्ट, एक ही स्पर्श रेखा। अब इसको हम सीखेंगे आगे, पीछे क्लास ग्यारह में जो हमने पढ़ा हुआ ना, डेरिवेटिव है ना, डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव में चलते हैं, चलते हैं डेरिवेटिव में। आइए देखिए, अगर आप लोगों ने वीडियो देखा हुआ है सीमा अवकलज लिमिट एंड डेरिवेटिव का पार्ट थ्री, तब कोई दिक्कत है नहीं, नहीं देखा हुआ तो और अच्छे से समझ लीजिए कि वन वहाँ पर हमने देखा था कि x बराबर ए पर प्रथम सिद्धांत से अवकलज का फॉर्मूला एफ डैश ए बराबर limit h tends to zero f a plus h minus f a upon में एच। देखा था कि नहीं देखा था? बिल्कुल देखा था आप लोगों ने। तो इसके थोड़े से ग्राफ पे आते हैं, ऊपर आते हैं, ऊपर आते हैं और ऊपर आते हैं, थोड़ा सा और ऊपर, ये आई, ये आ गया, ये आ गया। यहाँ पर देखिए हमने जैसे हम सी पॉइंट ले रहे हैं ना, वैसे ही वहाँ पर एक बी पॉइंट था, ठीक है ना। तो बी पॉइंट के ऊपर हमने अवकलज निकाला था, डेरिवेटिव निकाला था। उसका मीनिंग हमने कैसे निकाला था, हमने एक बिंदु और लिया था, ये फंक्शन का ग्राफ था जो ब्लैक में दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ये फंक्शन का क्या है, वक्र है, ठीक है जी। और एक पॉइंट लिया था सी, हमने कहा था कि सी को एकदम इतना क्लोज लेकर आ जाएं, इतना क्लोज लेकर आ जाएं, मतलब लिमिट ले लें, जैसे ये एकदम पास में आ गया बी के, और बी और सी में हम कोई भी डिफरेंस ना कर पाएँ। बात को पूरे से समझ लेना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, पहले ही बता रहा हूँ, आगे समझ में नहीं आएगा कुछ भी। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, मैंने वहाँ पर क्या बोला था क्लास ग्यारह में कि बी सी पॉइंट हमने एक और लिया आगे, बी से आगे, है ना, और इस सी पॉइंट को एकदम क्लोज लेकर आ गए हम। तो ये जो जीवा हमारे पास में बन रही थी कोड, देखिए ये बी सी बन रही है ना, ये बी सी, तो ये बी सी और इस बी के ऊपर जो स्पर्श रेखा होगी उसमें हम कोई भी डिफरेंस नहीं कर पाते हैं, क्योंकि सी एकदम इसके क्लोज आ गया, लगभग इसके ऊपर ही आ गया, ऊपर ही आ गया, तो बी के ऊपर जो स्पर्श रेखा होगी और ये जो जीवा होगी, ये दोनों एक जैसी हो जाती है ना, इसके इन दोनों के बीच में हम कोई डिफरेंस नहीं कर पाते हैं। तो ये जो स्पर्श रेखा बनती है ये आगे यहाँ पर काटती है और एक एंगल बनाती है, थीटा एंगल, है ना। तब हमने क्या कहा था, हमने ये बोला था कि ये जो थीटा जो है, है ना, उससे हमने निकाला था ढाल टेन थीटा, है ना, टेन थीटा निकाली थी। तो ये टेन थीटा जो है यही हमारे पास में क्या था, एफ डैश ए, बोला ना मैंने यहाँ पर, देखिए एफ डैश एक्स जो है वो क्या है, टेन थीटा है, और एक्स बराबर ए हो गया, एक्स बराबर ए हो गया तो एफ डैश ए हो गया टेन थीटा, तो ये टेन थीटा ही था। टेन थीटा का मतलब क्या होता है, स्पर्श रेखा की ये ढाल ही होगी ना, एक तरह से स्पर्श रेखा ही होगी ना, टेंजेंट ही होगी। तो हमने यहाँ पर बोला हुआ है, क्या बोला हुआ है, अवकलनीयता में एक ही स्पर्श रेखा होनी चाहिए, यानी कि टेन थीटा जो है उसकी वैल्यू एक ही होनी चाहिए, अलग-अलग नहीं होनी चाहिए। अब अलग-अलग कैसे हो सकती है, पीछे आइए वापस, देखिए बी से हमने आगे पॉइंट लिया तो हम ये क्या हो जाएगा, ये दायां अवकलज हो जाएगा, है ना। दायां अवकलज मतलब, मतलब ए प्लस एच, और बी से हमने पीछे बिंदु लिया, पीछे पॉइंट लिया तो वो क्या हो जाएगा, बायां अवकलज हो जाएगा। तो उससे एक और आपके पास में क्या आएगी, एक और टेन थीटा की वैल्यू आएगी, है ना। और वो क्या होगी, दूसरी टेन थीटा की वैल्यू जो आएगी वो क्या होगी, वो देखिए ये होगी, जैसे ये ए पॉइंट है ना, तो वो दूसरी क्या आएगी, टेन थीटा बराबर वो बायां अवकलज आएगा ना, तो वो आएगी लिमिट H tends to zero f a plus h है, ये तो राइट हैंड डेरिवेटिव है, और बायां अवकलज लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या आएगा, f a minus h minus f a upon में माइनस का एच, ये हो जाएगा बायां अवकलज। और हमने बोला एक ही स्पर्श रेखा मतलब टेन थीटा की ये दोनों वैल्यूज जो हैं ये होनी चाहिए इक्वल। बात आप लोगों को समझ में आई। और दोनों इक्वल हैं मतलब बायां अवकलज बराबर दायां अवकलज, ये कब होता है, हमने कहा कि लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर राइट हैंड लिमिट हो तो क्या बोला था हमने कि लिमिट एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पर लिमिट जो है ये एग्जिस्ट करनी चाहिए उस पॉइंट के लिए। मतलब पूरा समझा देता हूँ। अब हम कहाँ से चले, हमने कहा कि कोण ना बने, ठीक है जी, पहले स्टेप हमने क्या कहा, और उससे भी पहले हमने कहा क्या, क्या कहा कि वक्र जो वो टूटा ना हो उस पॉइंट पर, सी पर वक्र टूटा न हो। फिर हम आगे बढ़े, टूटा हुआ नहीं था, हमने कहा कि सी पर कोण ना बने, ठीक है जी, एंगल ना बने। और एंगल ना बने का मतलब क्या है, हमने कहा स्पर्श रेखा उस सी पॉइंट के ऊपर स्पर्श रेखा जो है वो एक ही बने, ठीक है जी, एक ही हो। एक ही हो का मतलब क्या है कि उस पॉइंट सी के ऊपर जो बायां अवकलज है और दायां अवकलज वो दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, और एग्जिस्ट भी करनी चाहिए ना, एग्जिस्ट भी तो करनी चाहिए। तो बायां अवकलज, बायां अवकलज लेफ्ट डेरिवेटिव जो हमने क्लास ग्यारह में निकाला हुआ है, और राइट डेरिवेटिव दायां अवकलज, दायां अवकलज, ये दोनों बराबर हों, ठीक है जी। और बराबर ऐसे हों कि परिमित रूप से विद्यमान हों, एग्जिस्ट होनी चाहिए ना साथ में, तो परिमित रूप से, इसका मीनिंग भी समझाऊंगा मैं, परिमित रूप से यानी कि फाइनाइटली एग्जिस्ट करते हों, परिमित रूप से विद्यमान हो, है ना, इसका मीनिंग भी समझाऊंगा। तो ये अपने स्टेप हैं, ठीक है जी। यहाँ से चले हम और यहाँ पर आ गए। अब ये दोनों बराबर हैं तो हम क्या बोलेंगे कि सी बिंदु पर लिमिट एग्जिस्ट करती हो, अवकलज की लिमिट एग्जिस्ट करती हो, है ना। ये दोनों बराबर हैं, दोनों से मीनिंग क्या निकलेगा कि सी पर अवकलज की लिमिट जो है, अवकलज की लिमिट सीमा विद्यमान हो, दोनों बराबर हैं तो ये होगा ना। और इसको अब हम मैथमेटिकली लिखते हैं, दिमाग में घुसी कोई बात, इसको हम मैथमेटिकली लिखते हैं। मैथमेटिकली क्या हो जाएगा, देखिए एफ एक्स किसी बिंदु, किसी बिंदु सी पर अवकलनीय होगा, अवकलनीय होगा यदि, अवकलज देखते हैं इसका विद्यमान होगा, है ना, यदि अवकलज क्या होगा, एफ डैश सी बराबर limit x tends to c, ठीक है जी, और f x minus f c upon में एक्स माइनस सी, ये एग्जिस्ट करना चाहिए, ये लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए। क्लियर है जी।
अब इसमें से दो निकलेंगे, ये लिमिट एग्जिस्ट कर दे तो दोनों बायां अवकलज और दायां अवकलज दोनों निकलेंगे, दोनों होने चाहिए बराबर, यानी कि अर्थात ये एग्जिस्ट करनी चाहिए और परिमित रूप से, परिमित रूप से विद्यमान हो। यहाँ पर परिमित का वैसे कोई मीनिंग नहीं है क्योंकि अपरिमित हुई तो वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगी ना, परिमित रूप से विद्यमान हो। अब देखिए पहले हम बायां अवकलज की बात करते हैं, इसमें से दो अवकलज निकले, दोनों बराबर होंगे ना, तभी लिमिट एग्जिस्ट करेगी। तो बायां अवकलज क्या होगा कि limit x tends to c minus और f x minus f c upon में एक्स माइनस सी, ये बराबर होना चाहिए। ये तो है बायां, सी माइनस बायां ना, और दायां क्या होगा कि limit x tends to c plus f x minus f c upon में एक्स माइनस सी। अब इसको हम एच में कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी कि लिमिट जो है उसको जीरो में कन्वर्ट कर लेते हैं। जीरो में कन्वर्ट करेंगे तो आपको पता है क्या बनेगा कि limit h tends to zero, c minus है तो यहाँ पर एक्स की जगह सी माइनस एच, तो f c minus h minus f c upon में एक्स की जगह c minus h, c minus h और आगे minus c equals to limit h tends to zero, यहाँ पर सी प्लस है, दायां अवकलज है, है ना, ये तो राइट हैंड डेरिवेटिव है, ये वाला लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एक्स की जगह c plus h, c plus h, जैसा हमने पहले देखा हुआ ना लिमिट में, बिल्कुल उसी तरह से उसी कंसेप्ट को आगे बढ़ा रहा हूँ मैं। तो ये हो जाएगा c plus h minus c, यहाँ से जो कट रहा है देखिए ये कट रहा है ना, प्लस का सी माइनस का सी प्लस का सी माइनस का सी, ये कटा। तो लास्ट में हमारे पास में क्या रिजल्ट आया, limit h tends to zero f c minus h minus f c upon में माइनस का h equals to limit h tends to zero f c plus h minus f c upon में एच। ये दोनों बराबर और एग्जिस्ट करने चाहिए। एग्जिस्ट का मतलब इनफाइनाइट वैल्यू नहीं आनी चाहिए, और परिमित का मतलब क्या है वो समझ लेते हैं। परिमित का मतलब क्या है, परिमित रूप से विद्यमान है, परिमित रूप से विद्यमान है, है ना, यही बोला ना हमने, उसका मीनिंग समझते हैं, मीनिंग अर्थ इसका। जैसे मैं एक एग्जांपल लूँ कि एफ एक्स आपके पास में है एक्स साइन वन अपॉन में एक्स, ठीक है जी। अब इसका मैं निकालता हूँ क्या, किसी पॉइंट, मान लीजिए मैंने पॉइंट ले लिया जीरो पॉइंट, कि एक्स बराबर जीरो पर चेक कीजिए, differentiability चेक कीजिए इसकी, है ना, differentiability हम निकालते हैं इसकी। तो एफ डैश जीरो निकालेंगे ना, एफ डैश जीरो, तो वो क्या होगा, क्या होगा, limit x tends to zero. देखिए दो बातें हैं ना, मैंने क्या बोला, एक तो मैंने ये बोला कि ये दोनों निकाल लीजिए, और ये दोनों निकालने का मतलब क्या है, ये वाला point x tends to c है ना, ये वाला पॉइंट ये एग्जिस्ट करे, तो यही ले रहे हैं हम जीरो पे, ये जीरो की सी की वैल्यू यहाँ पर हो गई जीरो, ओके। तो यहाँ पर निकालते हैं f x minus f c होता है तो एफ जीरो और अपॉन में एक्स माइनस जीरो हो गया जी। एफ एक्स की वैल्यू क्या है, x sine one upon x, तो limit x tends to zero और एक्स साइन वन अपॉन में एक्स माइनस एफ जीरो की वैल्यू, एक्स की जगह जीरो पुट करेंगे तो जीरो आएगा ना, जीरो पुट किया तो ये जीरो, तो ये हो गया जीरो अपॉन में एक्स माइनस जीरो एक्स हो गया, एक्स माइनस जीरो एक्स हो गया। समझ में आ रहा है कुछ? इसी तरह से होंगे। हालांकि इस चैप्टर में हम दायां अवकलज बायां अवकलज निकालेंगे, ये मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ, ठीक है जी, कि परिमित रूप से का क्या मतलब है। हमने यहाँ पर लिया ये एक्स से एक्स से चला जाएगा, ये तो जीरो है, ये तो हट गया, बचा क्या, sine one upon x, x tends to zero sine one upon x, हमने बोला हुआ है कि ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, तो ये परिमित रूप से नहीं है। कैसे नहीं है कि हमने वैल्यू पुट की, एक्स की वैल्यू जीरो पुट की तो साइन वन अपॉन में जीरो आया और ये वैल्यू आई साइन इनफाइनाइट, ठीक है जी। तो साइन में एक्स की वैल्यू रियल नंबर में से कोई भी पुट कर दीजिए, ठीक है ना, तो उसका मान जो आपको पता है माइनस वन से वन के बीच में आता है, इसकी रेंज क्या होती है, माइनस वन से वन तक, है ना। तो इसके बीच में कोई ना कोई वैल्यू होगी, लेकिन पर्टिकुलर वैल्यू तो नहीं है ना, कोई यूनिक वैल्यू तो नहीं आई ना, तो ये अंतराल हमारे पास में आया कि इसमें से कोई भी हो सकता है एक, ठीक है ना, माइनस वन से वन, तो ये परिमित रूप से नहीं है, इन इनफाइनाइटली हो गया ये कि इन, इन दोनों के बीच में कौन सा आएगा। अब इन दोनों के बीच में बहुत सारी रियल नंबर होती हैं, ठीक है ना, माइनस वन और वन के बीच में बहुत सारी रियल नंबर होती हैं, one by two, minus one by two, minus one by three, इस तरह से बहुत सारी, तो उनमें से कोई भी एक आ सकती है। तो ये यूनिक नहीं है, कहने का मतलब ये है कि यूनिक नहीं है, और इसको बोल सकते हैं कि अपरिमित है। अपरिमित का मतलब यही नहीं है कि इनफाइनाइट हो, है ना, ये भी मीनिंग हो सकता है। बात आप लोगों को समझ में आ गई। तो एक तो ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है ना, ऊपर से ये अपरिमित, यानी कि ये एक इंटरवल आ गया आपके पास में, ओके। अब मैं आपसे ये कहूँ कि सी पर अवकलनीय कब नहीं होगा, है ना, अवकलनीय है तब तो हमने बोला कि बायां अवकलज बराबर दायां अवकलज, लेकिन अवकलन नहीं होगा तो तब क्या कंडीशन होगी। मैथमेटिकली देख रहे हैं, हमने ग्राफिकली तो देखा था कि अवकलन कब नहीं होगा जब एंगल बना रहा हो और सतत नहीं हो, टूटा हुआ हो ना, ये दो कंडीशन थी। लेकिन मैथमेटिकली आप कैसे बताओगे, ठीक है जी। वैसे हम ऊपर चर्चा कर चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा लिख लेते हैं कि देखिए हमने लिमिट में देखा हुआ कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट किसी पॉइंट ए के ऊपर हमने देखा था कि लेफ्ट हैंड लिमिट को हमने लिया था एफ ए माइनस जीरो, है ना, और इसका वही मीनिंग था, क्या था कि limit x tends to a minus f x, उसके बाद भी हमने एच में कन्वर्ट किया था, और राइट हैंड लिमिट में क्या होगा एफ ए प्लस जीरो, है ना, और इसको हमने लिखा फिर लिमिट X tends to A plus और एफ एक्स यूँ लिया था ना, ये दोनों एक ही हैं और ये दोनों यहाँ पर एक है। बात आप लोगों को समझ में आई। उसी तरह से अवकलज में हो जाएगा, यहाँ पर एफ है तो अवकलज में डेरिवेटिव क्या होगा, एफ डैश होगा। तो यहाँ पर पॉइंट है सी, तो f dash c minus zero का मतलब क्या होगा, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है ना, बायां अवकलज। तो बायां अवकलज या दायां अवकलज यानी कि f dash c plus zero, ठीक है जी, या दोनों, या दोनों विद्यमान नहीं है, ठीक है जी, एग्जिस्ट नहीं करते हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर रियल नंबर नहीं आ रही है। बात आप लोगों को समझ में आ गई। तब क्या होगा, सी पॉइंट पर अवकलन नहीं होगा फंक्शन। उसके बाद में हम कहें कि f dash c minus zero, f dash c minus zero या f dash c plus zero, c plus zero या दोनों ही, या फिर दोनों ही अपरिमित हों, यानी कि एक अंतराल के रूप में, एक इंटरवल के रूप में रिजल्ट आया कि कौन सा आएगा पता नहीं, जैसे हमने साइन वन अपॉन एक्स में देखा था ना, बिल्कुल उसी तरह से। तो दोनों अपरिमित हों तो हम कहेंगे, और अपरिमित हो तो बिल्कुल यही होता है कि विद्यमान नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करता है लिमिट, आपको पता ही है ना, तो ये दोनों सेम ही है, इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है जी, दोनों अपरिमित हो। उसके बाद में हम कहें कि ये एग्जिस्ट तो करते हैं लेकिन बराबर नहीं है, बराबर होनी चाहिए ना, तो ये बराबर नहीं है, left hand derivative not equals to right hand derivative, बराबर नहीं है तब भी सी पर अवकलनीय नहीं होगा। बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब हम अंतराल की बात करते हैं। देखिए कि अंतराल में अवकलनीय का क्या मीनिंग है। तो हमने इंटरवल देखे हुए हैं, एक तो ओपन इंटरवल, एक क्लोज्ड इंटरवल है ना, तो उनकी बात करते हैं। विवर्त अंतराल में बात करते हैं कि एफ एक्स, एफ एक्स विवर्त अंतराल, विवर्त अंतराल जो डोमेन के रूप में होगा उसमें से एक्स की वैल्यू आएगी, हमने ले लिया ए बी में अवकलनीय होगा। कब होगा? बिल्कुल वो जो संतत में हमने देखा था ना कंटिन्यूस में, बिल्कुल वैसा ही है सारा सिस्टम कि अवकलनीय होगा यदि, यदि इस अंतराल, यदि इस अंतराल ए बी के प्रत्येक बिंदु पर, प्रत्येक बिंदु पर, प्रत्येक पॉइंट के ऊपर क्या हो, डिफरेंशिएबल हो, अवकलनीय हो, प्रत्येक बिंदु पर अवकलनीय हो, यानी कि प्रत्येक बिंदु के लिए बायां अवकलज बराबर दायां अवकलज होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। बात आप लोगों को समझ में आ गई, अवकलनीय हो, ठीक है जी। उसके बाद में हम बात करें क्लोज इंटरवल में, तो एफ एक्स संवर्त अंतराल क्लोज इंटरवल में संवर्त अंतराल कौन सा होगा, ये बड़ा कोष्टक लगता है इसमें ना, में अवकलनीय होगा, अवकलनीय होगा, अवकलनीय होगा, ठीक है जी। कब होगा, यदि पहली कंडीशन कि इस ओपन इंटरवल में क्या हो, अवकलनीय हो, कि ए बी में अवकलनीय हो, ठीक है जी, यानी कि इसके प्रत्येक बिंदु पर।
ठीक है जी। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन क्या कि देखिए ये है, ए है तो इससे हमें बड़ा मान लेना है, तो बड़े के लिए दायां अवकलज है ना, अंदर होना चाहिए ना, ए बी की इसके अंदर होनी चाहिए वैल्यू, दायां अवकलज। तो ए पर दायां अवकलज, ए पर दायां अवकलज, ठीक है जी, विद्यमान हो, विद्यमान होगा यहाँ पर इक्वल में वो हमने कंटिन्यूस में हमने क्या देखा था कि एफ ए बी होना चाहिए बराबर में, तो यहाँ पर एफ ए वाला सिस्टम नहीं है, ठीक है ना, एफ डैश ए हो ये नहीं है, तो ए पर दायां अवकलज विद्यमान हो और बी पर क्या होगा, बी से छोटा लेना है एक्स, है ना, तो बी से छोटा का मतलब है बी से बी पर बायां अवकलज, लेफ्ट हैंड बायां अवकलज, ठीक है जी। बी से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, बी एक्स की वैल्यू जो हम लिमिट में लेते हैं तो बी से बड़ी नहीं होनी चाहिए ना, तो बी पर बायां अवकलज विद्यमान हो। ये तीनों बातें हैं। तो उस संवर्त अंतराल क्लोज इंटरवल में प्रत्येक बिंदु के ऊपर एफ एक्स जो वो क्या होगा, अवकलनीय होगा, ठीक है ना। या ना तो इसका मतलब, मतलब क्या हुआ कि ना तो कहीं से टूट रहा है ना कहीं पे एंगल बन रहा है किसी भी पॉइंट पे, अगर ये तीनों बातें लागू हो जाती हैं तो। बात आप लोगों को समझ में आ गई। अब देखिए कुछ बातें आप लोगों को नोट कर लेनी है कि कोई फंक्शन अगर किसी पॉइंट के ऊपर या किसी इंटरवल में डिफरेंशिएबल है, अवकलनीय है, तो वो हमेशा कंटिन्यूस होगा। डिफरेंशिएबल है तो हमेशा कंटिन्यूस, क्योंकि डिफरेंशिएबल में कंटिन्यूस होता है ना, तभी तो आगे बढ़ के आगे हम देखते हैं, एंगल देखते हैं, तो एंगल आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो कंटिन्यूस होगा ही होगा, ठीक है ना। लेकिन कंटिन्यूस है तो हमेशा डिफरेंशिएबल नहीं होगा, क्योंकि उसके बाद में हम एंगल भी तो देखते हैं, जैसा मैंने बोला कि कंटिन्यूस तो हो गया, फिर हम चेक करते हैं कि एंगल आ रहा है कि नहीं आ रहा, एंगल आता है तो डिफरेंशिएबल नहीं, एंगल नहीं होता है तो डिफरेंशिएबल होता है, ठीक है जी। तो कंटिन्यूस है तो हमेशा डिफरेंशिएबल नहीं, लेकिन अगर डिसकंटिन्यूस है तो वो हमेशा ही क्या होगा, अनअवकलनीय होगा, यानी कि कभी भी वो डिफरेंशिएबल नहीं होगा, नेवर डिफरेंशिएबल, ठीक है ना। और जितने भी हमारे पास में असतत फलन थे, डिसकंटिन्यूस फंक्शन थे, वो जिन पॉइंट्स के ऊपर थे उन पॉइंट्स के ऊपर वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होंगे। जैसे हम बात करें यहाँ पर, हम आते हैं, देखिए ये रहे वो असतत फलन, महत्तम पूर्णांक फलन था, जी I F था, तो ये आर में देखिए जगह जगह पे टूट रहा था, तो टूट रहा था तो असतत था, तो ये डिफरेंशिएबल भी नहीं होगा, ठीक है जी, नॉट डिफरेंशिएबल. उसके बाद में बात करें हम व्युत्क्रम फलन, तो ये आर में जीरो आता है और जीरो पे ये क्या होता है, डिसकंटिन्यूस होता है, तो आर में ये भी क्या हो जाएगा, नॉट डिफरेंशिएबल. उसके बाद हम बात करें टेन एक्स सेक एक्स, तो यहाँ पर देखिए pi by two, three pi by two, ये जो पॉइंट थे इन पे ये क्या थे, असतत थे, डिसकंटिन्यूस थे, तो इन पॉइंट्स के ऊपर ये अवकलनीय भी नहीं होंगे, है ना। और अगर ये पॉइंट हम हटा दें तब जाके कोई बात बन सकती है, या फिर हम इंटरवल ले लें कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में, तो बीच में जो ग्राफ है कुछ इस तरह से आता है ना कि इधर ये माइनस पाई बाई टू होता है, फिर यहाँ पे ये पाई बाई टू होता है ना, तो ये इंटरवल हम ले लें तब जाके वो क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। तो तब कंटिन्यूस होगा तो उस टाइम पे एंगल भी नहीं बनाएगा, और एंगल भी नहीं बनाएगा तो इस इंटरवल में क्या हो जाएगा, ये डिफरेंशिएबल हो जाएगा। ये और इंटरवल ले लें कि पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू के बीच में ले लें, थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू के बीच में ले लें, है ना, तो इन इंटरवल में ये क्या हो जाएंगे, डिफरेंशिएबल होंगे, वरना नहीं होंगे। उसके बाद में कोटक से कोटक्स कोसेक एक्स की बात करें तो देखिए ये पॉइंट है जीरो पाई टू पाई, तो ये जो पॉइंट है इनमें ये असतत थे, तो इन पॉइंट्स के ऊपर डिफरेंशिएबल नहीं होंगे ये दोनों। लेकिन इन पॉइंट्स के बीच में हम ले लेते हैं यहाँ पर इंटरवल जीरो से पाई के बीच में, पाई से टू पाई के बीच में, तो ये इंटरवल लेंगे तब जाके ये डिफरेंशिएबल हो सकते हैं। उसके बाद में एफ एक्स बराबर ए की पावर वन पर एक्स था, तो एक्स बराबर जीरो पर ये असतत था, तो इस पॉइंट के ऊपर डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है जी। एफ एक्स बराबर साइन वन पर एक्स था, तो ये भी जीरो पे असतत था, डिसकंटिन्यूस था, तो ये भी इस पॉइंट के ऊपर डिफरेंशिएबल नहीं होगा। अब बात करें कि जो सतत फलन थे वो उनमें कौन-कौन से डिफरेंशिएबल होंगे, क्योंकि हमने बोला ना कि कंटिन्यूस फंक्शन हमेशा डिफरेंशिएबल नहीं होता, ठीक है ना। अब आते हैं देखिए उस पॉइंट के ऊपर, सतत फलन कंटिन्यूस फंक्शन। अचर फलन देखिए, अचर फलन देखिए ना तो कोई एंगल बना रहा है यहाँ पर आर में और ना ही कहीं से टूट रहा है, तो ये डिफरेंशिएबल हो जाएगा। उसके बाद में तत्समक फलन की बात करें आइडेंटिटी फंक्शन की, तो ये भी ना तो कोई एंगल बना रहा है, सीधा जा रहा है देखिए, तो ना ही कहीं से टूट रहा है, तो ये भी डिफरेंशिएबल are में है ना। आर यहाँ पर इंटरवल ही होता है ना, माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी के बीच में इंटरवल होता है ये, तो इस इंटरवल में ये डिफरेंशिएबल हो जाएगा। बहुपद फलन की बात करें तो बहुपद फलन भी जो है वो कहीं से नहीं टूटते हैं और ना ही कोई एंगल बनाते हैं, तो ये भी आपके पास में क्या हो जाएंगे, डिफरेंशिएबल। उसके बाद में स्क्वायर फलन जो ये भी बहुपद फलन होता है, तो इसमें भी ये पैराबोला होता है, तो ये भी डिफरेंशिएबल। उसके बाद में त्रिकोणमितीय फलन जो थे साइन एक्स कोस एक्स, तो ये भी सतत थे और ये ना तो कोई एंगल बनाते हैं, वक्र जरूर बनाते हैं लेकिन एंगल नहीं बनाते कहीं भी, है ना, तो एंगल नहीं बनाते और ना ही कहीं से टूटते हैं, तो ये भी आर में डिफरेंशिएबल। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं चरघातांकी फलन की, तो एफ एक्स बराबर ए की पावर एक्स ये था, तो ये आर में देखिए ना तो कहीं से टूटता है ना ही कोई एंगल बनाता है, तो ये भी डिफरेंशिएबल। उसके बाद में लघुगणक फलन आर प्लस में देखिए, आर प्लस में इसका डोमेन होता है, तो आर प्लस में ये ना तो कोई एंगल बनाता है ना ही कहीं से टूट रहा है, तो ये भी डिफरेंशिएबल आर प्लस में, ठीक है ना। मापांक फलन देखिए, अब इसमें गड़बड़ है, मापांक फलन देखिए यहाँ पर जीरो पे एंगल बना रहा है, है ना, ये एंगल बन रहा है, एंगल बन रहा है तो ये डिफरेंशिएबल नहीं होगा आर में, या फिर कहें कि जीरो पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है जी। उसके बाद हम बात करें और इतना ही है, ठीक है जी, तो ये हो गए सारे, और हमने वो मापांक फलन हो गया और कोई है नहीं, ठीक है जी, बाकी सारे ये हमने देख ही लिए। अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं और क्वेश्चन से पहले हम बात कर लेते हैं प्रॉपर्टी की भी, है ना, प्रॉपर्टी की बात कर लेते हैं। देखिए प्रॉपर्टी वही है जो सतत फलन में थी, बस सतत की जगह है डिफरेंशिएबल लगा दीजिए कि f x g x domain D में डिफरेंशिएबल है अगर दो फंक्शन, तो प्लस माइनस करेंगे तो वो भी डिफरेंशिएबल होगा, और मल्टीप्लाई करेंगे तो वो भी डिफरेंशिएबल होगा, डिवीजन करेंगे तो वो भी डिफरेंशिएबल होगा, लेकिन नीचे जी एक्स जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। और इनका कंपोजिट बनाएंगे तो वो भी डिफरेंशिएबल होगा। अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस वन, अगर एक्स की value greater than equals to greater than one है और less than equals to one है तो एक्स माइनस वन, तो एक्स बराबर वन पर अवकलनीयता चेक करेंगे, differentiability चेक करेंगे, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव देखेंगे, ठीक है जी। तो एफ डैश पॉइंट हमारे पास में वन, तो वन माइनस जीरो ये हो गया लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो limit x tends to one minus और डेरिवेटिव में क्या करेंगे, f x minus f a upon में ए की जगह यहाँ पर क्या होगा, ए की जगह होगा वन, है ना, या एफ एफ सी होता है तो उसकी जगह क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है ना, और नीचे एक्स माइनस वन। अब यहाँ पर एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, वन से छोटी एक्स की वैल्यू, तो x minus one, f x की वैल्यू एक्स माइनस वन, तो limit x tends to one minus और एफ एक्स की जगह है एक्स माइनस वन, ठीक है जी, जब एक्स की वैल्यू छोटी है, माइनस एफ वन की वैल्यू, तो एफ वन की वैल्यू देखिए एक्स बराबर वन है तो यही वैल्यू होगी, ठीक है जी, तो ये वैल्यू हम पुट करेंगे एक्स माइनस वन, तो इसमें वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन हो गया जीरो, तो ये वैल्यू आई जीरो और नीचे एक्स माइनस वन, ठीक है जी। अब इसको हम किसमें कन्वर्ट करेंगे, एच में, तो f dash one minus zero बराबर देखिए लिमिट एच में कन्वर्ट करेंगे तो एच टेंस टू जीरो और एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, वन माइनस एच, यही तो पुट करेंगे ना, तो one minus h minus one आ गया है ही, एक्स की जगह पुट कर रहे हैं जीरो यहाँ पर हट चुका है, नीचे one minus h minus one, value क्या आती है देखते हैं, limit h tends to zero, ये तो कट गया जी, ऊपर बचा माइनस का एच और ये भी कट गया, नीचे बचा माइनस का एच, ये दोनों कटे माइनस के माइनस के, ठीक है जी, वैल्यू आई वन, ठीक है जी, ये वैल्यू बना रही है। उसके बाद में हम राइट हैंड डेरिवेटिव की बात करें तो f dash one plus zero, इसमें देखिए limit x tends to one plus यानी कि वन से बड़ी वैल्यू एफ एक्स की, ठीक है ना, वन से बड़ी होनी चाहिए, और अपॉन में एक्स माइनस वन है ही, तो यहाँ पर देखिए वन से बड़ी के लिए वैल्यू आ रही है x square plus x square minus का वन, ये वैल्यू है, ये पुट करेंगे हम तो limit x tends to one plus और एफ एक्स की जगह एक्स स्क्वायर माइनस वन बड़ी वैल्यू के लिए, ठीक है ना, और एफ वन की वैल्यू तो जीरो ही है, एफ वन की वैल्यू तो ये वन पुट किया यहाँ पर एक्स की जगह तो वन माइनस वन ये जीरो हो जाएगा, है ना, और नीचे एक्स माइनस वन है ही। अब हम इसको एच में कन्वर्ट करेंगे तो f dash one plus zero equals to limit h tends to zero, और यहाँ पर देखिए एक्स की जगह क्या हो जाएगा, वन प्लस है ना ये, तो वन प्लस एच हो जाएगा, तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर और माइनस का वन, और ये माइनस जीरो तो हट चुका है, अपॉन में एक्स की जगह वन प्लस एच और माइनस का वन आगे है ही, ये तो कट गया जी, और यहाँ पर स्क्वायर खोल लेते हैं तो limit h tends to zero, square खोला तो one plus h square plus two h और माइनस का एच नहीं माइनस का वन अपॉन में एच, ये वन से माइनस वन चला गया। अब जो वैल्यू बच रही है उसमें एच कॉमन आ रहा है, ऊपर देखिए एच हमने कॉमन लिया तो limit h tends to zero और एच कॉमन लिया तो यहाँ बचा एच और प्लस में बचा टू, ये एच बाहर आ गया, कॉमन आ गया, अपॉन में एच है ही, एच से एच चला गया तो नीचे से एच हट चुका है, लिमिट में हम ही करते थे नीचे से वैल्यू हटा देते। अब हम पुट करेंगे लिमिट तो जीरो प्लस टू हो जाएगा, h plus two zero plus two बन गया, वैल्यू आई टू। देखिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जो था वो तो आया था वन और राइट हैंड डेरिवेटिव आ रहा है टू, तो ये दोनों बराबर नहीं है जी, एग्जिस्ट तो कर रहे हैं बराबर नहीं है, तो left hand derivative not equals to right hand derivative, तो हम कहेंगे कि एक्स बराबर वन पर फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल नहीं है, है ना, डिफरेंशिएबल नॉट. क्लियर है जी। तो इस तरह से हम क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करेंगे।
जो एक्सरसाइज में आएंगे, एग्जाम्पल्स होंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पर अपनी थ्योरी जो है ये थ्योरी नंबर 2 कंप्लीट और चैप्टर 6 की थ्योरी कंप्लीट हो रही है। बाकी हम क्वेश्चंस में बचा कुचा जो भी है वो वहाँ पर देख लेंगे और मापांक फलन का वीडियो आप लोगों को जल्दी मिलेगा। Thank you so much video देखने के लिए, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना नहीं किया है तो, और शेयर जरूर करना अपने दोस्तों को, और साथ में लाइक तो करना ही करना है। कोई दिक्कत हुई तो कमेंट करें और बढ़िया बढ़िया कमेंट करें। Thank you so much.